नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मित्रों, यारों। मैं आपका ट्यूटोरियल होस्ट और दोस्त नवीन मलिक एक बार फिर से करता हूं आपका स्वागत आपके अपने चैनल westock पर। और माय डियर फ्रेंड्स, आप हैं Photoshop के दीवाने। तो Photoshop के दीवानों, Photoshop के इस नए Tutorial यानी कि लेसन नंबर Tutorial नंबर फोर में आप काफी कुछ नया सीखेंगे। और जिन्होंने पिछले ट्यूटोरियल्स नहीं देखे तो प्लीज उन्हें देख प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। आज के इस Tutorial में हम Selection Tools के बारे में सीखेंगे। आ, यहाँ पर ये है Selection Tool और प्रैक्टिस करेंगे और जानेंगे इनके बारे में। पर इस Tutorial की शुरुआत करने से पहले एक अपडेट जो कि है स्क्रबी जूम के ऊपर। स्क्रबी जूम जो कि आपने यूज किया होगा, स्क्रबी जूम जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बताया था जूम टूल में। बेसिकली ये है स्क्रबी जूम। स्क्रबी जूम से बेसिकली क्या होता है कि ये आप जो जूम इन और जूम आउट करते हैं, ये बेसिकली स्क्रबी यानी कि एनिमेट होके आता है और इस तरह से आता है कि आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती और बहुत ही ज़्यादा जो है आप कंफर्टेबल महसूस करते हैं इसके साथ। तो अब जो है इसके ऊपर ये अपडेट है, बेसिकली अडोबी जो है अडोबी प्रीमियर प्रो जो कि इसका एडिटिंग सॉफ्टवेयर है और अडोबी आफ्टर इफेक्ट्स जो कि वीएफएक्स और कंपोजिटिंग का सॉफ्टवेयर है, आ, इसमें जो है ग्राफिक्स कार्ड की कंपेटिबिलिटी और इनकम्पेटिबिलिटी यानी कि आपके सिस्टम में जो ग्राफिक्स कार्ड है वो अडोबी प्रीमियर प्रो और अडोबी आफ्टर इफेक्ट्स के कंपेटिबल है या नहीं, ये शो करता है। अगर इनकम्पेटिबल होता है तो वो जीपीयू मोड पे नहीं चलते, वो बेसिकली चलते हैं सीपीयू मोड पे यानी कि सॉफ्टवेयर मोड पे। अब ये चीज चलो ठीक है, एडिटिंग सॉफ्टवेयर और वीएफएक्स या कंपोजिटिंग सॉफ्टवेयर के साथ जो थी वो ठीक थी। अब क्या हुआ कि रिसेंट अपडेट में इन्होंने क्या किया कि जो पुराने ग्राफिक्स कार्ड है उनको जो है इनकम्पेटिबल शो करना स्टार्ट कर दिया। और अगर अडोबी के अकॉर्डिंगली आपका ग्राफिक्स कार्ड इनकम्पेटिबल है या कंपेटिबल नहीं है नए वर्जन के अकॉर्डिंगली, तो ये जो स्क्रबी जूम है ये स्क्रबी जूम वर्क नहीं करेगा। और आ, वैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर भी बता दूं कि प्रेफरेंसेस में जाके आप ये जो है सब चेक कर सकते हैं। और आ, यहाँ पे ये देखिए प्रेफरेंसेस में, परफॉर्मेंस में, यहाँ पे ये ग्राफिक्स प्रोसेसर सेटिंग्स में डिटेक्टेड ग्राफिक्स प्रोसेसर दिखाना चाहिए। और यहाँ पे मेरा ये तो खैर दिखा रहा है एनवीडिया कॉर्पोरेशन का ये मॉडल, और ये आप चेक कर लीजिएगा खुद भी कि ये जो है आपका डिटेक्ट कर रहा है कि नहीं। और ये यूज ग्राफिक्स प्रोसेसर ये जो है चेक्ड होना चाहिए हमेशा, ये ध्यान रखिएगा। और एडवांस सेटिंग्स में अगर आप जाएंगे तो ये जो है ड्राइंग मोड में एडवांस्ड जो है वो सिलेक्ट होना चाहिए। तो फिलहाल मैं इसको कर रहा हूँ कैंसिल और इसको भी कर रहा हूँ कैंसिल।
तो Photoshop के जो टूल बार में जो है मूव टूल और आर्ट बोर्ड टूल जो कि यहाँ पे क्लब्ड है। इसके बाद जो अगला टूल है, इनफैक्ट ये कहना ठीक रहेगा कि जो ग्रुप ऑफ टूल्स है यहाँ पे दिखा रहे हैं आपको, ये जो है यहाँ टूल बार में सबसे पहले Selection Tool है Rectangular marquee Tool. ये रहा Rectangular marquee Tool, शॉर्टकट है इसका एम। उसके बाद है ये Elliptical Marquee Tool और इसका भी शॉर्टकट एम है। उसके बाद ये single row marquee tool, single column marquee tool, ये भी है। इन सभी टूल्स या ये कहें कि इससे जो अगले भी अवेलेबल टूल्स हैं, lasso tool, polygonal lasso tool और मैग्नेटिक लेसो टूल। अब ये जो Selection Tools हैं, चाहे ये वाले टूल्स कहें, चाहे ये वाले टूल्स कहें, या मैं ये कहूँ कि ये वाले जो टूल्स हैं, object selection tool, quick selection tool, magic wand tool, इन सभी Selection Tools का जो यूज है वो या तो किसी फोटो या Photoshop डॉक्यूमेंट में ओपन्ड कोई इमेज हो, फोटो हो या कोई आर्टवर्क डिजाइन हो जो कि हमने क्रिएट किया हो, उसका सिलेक्शन या कहूँ कि पर्टिकुलर किसी हिस्से या पार्ट का सिलेक्शन लेने के लिए किया जाता है। और सिलेक्शन लेकर हम उन्हें किसी अलग जगह पर कॉपी भी कर सकते हैं, या फिर सिलेक्शन लेकर किसी लेयर पर हम कोई कलर, ग्रेडियंट, पैटर्न या उस पर्टिकुलर सिलेक्ट एरिया में या उस पार्ट में कोई अन्य इमेज, फोटो या उन फोटोज का कोई हिस्सा फिल करने के लिए भी Selection Tools का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले जो है Rectangular Marquee जो टूल है वो है, और इससे हम रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप के सिलेक्शंस ले सकते हैं। अब एक काम करते हैं कि एक फोटो ओपन कर लेते हैं, और ये मैंने डाउनलोड की है unsplash.com से। ये फोटो मैं करता हूँ ओपन, ये लीजिए। अब जो है Rectangular Marquee Tool यहाँ से लेते हैं, सिलेक्ट करते हैं। मेरा तो खैर ऑलरेडी जो है सिलेक्ट है, और अब जो है प्रॉपर्टीज बार में इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो हो गई है एक्टिव। अब ये देखिए प्रॉपर्टीज बार में सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे न्यू सिलेक्शन जो है वो जो है दिखा रहा है यहाँ पे इनेबल्ड, यानी कि जी हाँ सिलेक्टेड। अब जो है इसको सिलेक्ट रहते हुए अब हम क्या करते हैं कि इसमें अगर हमने कोई सिलेक्शन लेना है तो हम कैसे लेंगे। अब Rectangular Marquee Tool को सिलेक्ट रखे हुए अगर मैं यहाँ से ये मैं यहाँ पे करता हूँ अपने माउस से क्लिक, और माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस रखे हुए मैं यहाँ से यूं ट्रैक करना स्टार्ट कर देता हूँ। ये मैं नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, बाएं से दाएं, और ये लगा लीजिए कि बाएं से दाएं और नीचे आते हुए, और जो है दाएं से बाएं ऊपर आते हुए नीचे आते हुए, मतलब किसी तरीके से भी जो है मैं चाहूँ वो कर सकता हूँ।
अब ये देखिए जो डॉटेड लाइन आ रही है वो बेसिकली आपको दिखा रहा है कि इस डॉटेड लाइन के अंदर का जो एरिया है वो सिलेक्शन में आएगा, वो सिलेक्टेड होगा। और ये आप देख रहे हैं डब्ल्यू और एच, ये आपको एम एम में यानी कि मिलीमीटर्स में जो है शो करता हुआ ये आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जैसे जैसे आप जो है इसकी देखिए हाइट जो है घटाएंगे तो ये भी घट रहा है, और विड्थ अगर बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो उसके हिसाब से ये कम या ज्यादा होती हुई आपको दिख रही है। तो खैर ये आप जैसा चाहें वैसा सिलेक्शन जो है ले सकते हैं, और ये सिलेक्शन अगर आपने एक बार ले लिया तो आप इसको मूव भी कर सकते हैं। तो खैर अभी मैं एक बार इसको अनडू कर रहा हूँ और दोबारा जो है एक बार आपको सिलेक्शन लेके दिखा देता हूँ। ये देखिए नीचे से ऊपर या फिर ऊपर से नीचे, जैसा भी आप चाहें सिलेक्शन ले सकते हैं। और ये देखिए बाय डिफॉल्ट जो है जैसे आप ट्रैक कर रहे थे तो मिलीमीटर्स में आपको शो कर रहा था, वो इसलिए कर रहा था कि यहाँ पे जो है ये जो है मिलीमीटर सिलेक्टेड है। ये जो है अगर आपने चेंज करना तो आप कैसे करेंगे ये भी आपको मैं करके बता देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि व्यू में जाएंगे, व्यू में हम देखेंगे कि रूलर्स का है, ये रहे रूलर्स। यहाँ पे रूलर्स पे क्लिक करते ही इसका शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस आर, ऐसा करते ही रूलर हो जाएगा एक्टिवेट। और रूलर जब आ गया तो इस रूलर पे यहाँ पे या यहाँ पे आप जाए जहाँ पे भी अगर इस पे राइट क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शंस आ जाएंगे आपको मेजरमेंट के। तो मिलीमीटर सिलेक्ट है तो यहाँ पे जो है आप कोई भी किसमें ये देखना चाहते हैं, यानी कि pixels, inches, centimetres, points, picas, percent, जिसमें भी आप चाहें वो चेंज कर सकते हैं। सपोज कीजिए मैं यहाँ पे करता हूँ पिक्सल्स, और अब मैं यूं अगर ट्रैक करना स्टार्ट करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि विड्थ और हाइट जो है वो पिक्सल्स में आपको यहाँ पे शो कर रहा है। तो खैर ये तो हुआ रेक्टेंगुलर सिलेक्शन। अब ये जो सिलेक्शन है ये आया रेक्टेंगुलर फॉर्म में, यानी कि आयताकार। अब आपको इसको चाहिए पूरा स्क्वायर, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जब आप ये देखिए सिलेक्शन करते हैं कुछ यूं, अगर आप उस टाइम शिफ्ट को प्रेस कर लेते हैं तो ये आप देख रहे हैं कि विड्थ और हाइट यहाँ पे बराबर जो है यहाँ पे ड्रॉ हो रही है। जैसे देखिए मैं ये मार्की को ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये जो सिलेक्शन है, ये जो ड्रॉ हो रहा है ये इक्वल ड्रॉ हो रहा है, चाहे आप ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, मतलब कैसे भी करना चाहे वो आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस पॉइंट से आप स्क्वायर ड्रॉ करें और वो जो है इसको एक्सिस मान ले जहां पे आपका बेसिकली कर्सर है, ऐसा करना चाहते हैं तो आपको करना होगा शिफ्ट और ऑल्ट की को प्रेस, और फिर करना होगा अपने माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस और प्रेस रखे हुए यूं, जी हाँ, अपने माउस को जो है ड्रैग करना है top left to bottom right या फिर bottom right to top left, जैसा भी आप चाहें वो आपको ड्रैग करना शुरू करना है। ये मैं जो हूँ ये देखिए आपको करके दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए ये हो गया सिलेक्ट। इस रेक्टेंगुलर मार्की को सिलेक्ट रखे हुए अगर इसको कहीं पे भी ड्रैग करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि ये ड्रैग हो रहा है आसानी से। अब इसका मतलब क्या है इस सिलेक्शन का कि इसके अंदर का जो एरिया है वो सिलेक्टेड है। अब मैं इसके अंदर कुछ भी अगर फिल करूंगा कलर या इसको कॉपी करके कहीं पेस्ट करूंगा तो वो अलग से पेस्ट हो जाएगा। बट ऐसा करने से पहले एक चीज ये जान लेते हैं कि बेसिकली न्यू सिलेक्शन का मतलब क्या है। अभी सिलेक्शन आपके पास है, अब मैं मान लीजिए दोबारा से जो है ये नया सिलेक्शन लेता हूँ, तो क्या हुआ कि ये जो पुराना सिलेक्शन था वो गया हट, क्योंकि ये न्यू सिलेक्शन यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो है वो है सिलेक्ट। चलिए ये तो हो गया न्यू सिलेक्शन। पर अगर ये सिलेक्शन जो है आप इसको नहीं चाहते, इसको हटाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है। यहाँ पे जो है सिलेक्ट में जो है अवेलेबल है ये ऑप्शन डी सिलेक्ट, जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल डी। अब कंट्रोल डी करते ही क्या होगा कि ये जो सिलेक्शन है वो डी सिलेक्ट हो जाएगा और अंडू करते ही दोबारा वापस। पर चलिए एक चीज करके देखते हैं। सपोज कीजिए मैं सिलेक्शन लेता हूँ इस टाइम सिर्फ इतना, और मैं चाहता हूँ कि इसको मैं अलग से जो है कॉपी करके कहीं यूज कर पाऊँ, या फिर ये कहूँ कि इसी डॉक्यूमेंट में ही कॉपी करके अलग लेयर बना लूँ। तो उसमें क्या करूंगा मैं कि कंट्रोल सी करूंगा, कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we से वो हो जाएगा अलग लेयर पे पेस्ट। और बाय डिफॉल्ट देखिए Photoshop जो है आ, कोई भी सिलेक्शन हम लेके अगर कॉपी पेस्ट करते हैं तो उसको अलग लेयर पे पेस्ट करता है, ताकि आप अपने काम को इजीली मैनेज कर पाएं। और अलग लेयर पे होता है तो आप किसी चीज को इजीली रिमूव भी कर सकते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं, उसको कुछ भी कर सकते हैं। हाँ, ये खैर आपके ऊपर है। तो खैर अब मैं क्या करता हूँ कि इस लेयर को जो है डिलीट कर देता हूँ। राइट क्लिक करके भी जो है ऑप्शन आ जाता है वैसे तो डिलीट लेयर का, आप चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। ये पूछेगा आपसे कंफर्मेशन, अगर आप इसको कर देंगे ऑन तो ये नेक्स्ट टाइम से नहीं पूछेगा। सपोज कीजिए मैं यूं करता हूँ फिर डिलीट करता हूँ, तो ये देखिए बिना कंफर्मेशन के इस ने डिलीट कर दी। तो दूसरा ऑप्शन ये है कि जिस लेयर को आपने डिलीट करना है उसको ड्रैग कीजिए और यहाँ पे नीचे की तरफ ये जो बिन है, ये जो ट्रैश है, इस पे कर दीजिए यहाँ पे ड्रैग। ये मैंने माउस के लेफ्ट बटन को जो कि अभी तक प्रेस्ड था यहाँ पे कर देना है रिलीज, और जैसे ही आपने रिलीज किया लेयर हो गई डिलीट। ये तो खैर था न्यू सिलेक्शन। अब जो है हम आते हैं Rectangular marquee Tool का ही अगला यहाँ पे ऑप्शन है प्रॉपर्टीज बार में ऐड टू सिलेक्शन। ये क्या करता है? आ, ये बेसिकली काम कैसे करता है मैं आपको बताता हूँ। सपोज कीजिए कि ये आपने सिलेक्शन ले रखा है। अब देखिए ये ऐड टू सिलेक्शन सिलेक्ट है, तो ये देखिए यहाँ पे जो है आ, प्लस का ये आइकन बना हुआ आ रहा है। तो मैं जैसे ही जो है ट्रैक करता हूँ यूं, तो आप देख रहे हैं कि ये इसमें जो है ऐड हो रहा है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो ऑलरेडी सिलेक्शन में है, अगर आप उसमें ड्रैग करेंगे तो कुछ इंपैक्ट आपको नजर नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी वो एरिया सिलेक्टेड है। ऐड टू सिलेक्शन में जो एरिया सिलेक्शन के बाहर है, जो सिलेक्शन में नहीं है, सिर्फ उसी एरिया को और उन्हीं पिक्सल्स को जो है वो सिलेक्ट करेगा। अब इसके बाद जो है अगला ऑप्शन है प्रॉपर्टीज बार में, ये है Subtract From Selection. अब ये कैसे काम करता है? अब मान लीजिए मैं करता हूं यूं ट्रैक, तो हुआ ये कि ऑलरेडी जो सिलेक्टेड एरिया है उसमें हमने जो नया सिलेक्शन अब यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं, ये जो एरिया है यानी कि जो ऑलरेडी सिलेक्ट है वो जो है पहले वाले में से जो कॉमन होगा, यानी कि एग्जिस्टिंग और न्यू में जो कॉमन होगा वो हो जाएगा Subtract From Selection. एक काम आपको ये भी करके बता दूं कि मान लीजिए मैं करता हूं अब यूं ड्रॉ, तो अब हुआ ये कि इस सिलेक्शन में से ये एरिया जो है ये हो गया अलग, यानी कि सब्ट्रैक्ट। अब मान लीजिए इसको करते हैं कॉपी, क्या होगा और कैसा इंपैक्ट आएगा वो मैं आपको दिखाता हूं। ये मैं कर रहा हूं कंट्रोल सी और कंट्रोल we. Just reference के लिए आपको शो करने के लिए ये मैं कर रहा हूं इस लेयर को ऑफ। ये देखिए ये एरिया और ये, क्योंकि इसमें से हमने ये एरिया माइनस किया था, सब्ट्रैक्ट किया था, तो ये एरिया सिलेक्शन में इस बार नहीं आया। अगला ऑप्शन ये देखिए, ये है इंटरसेक्ट। अब इंटरसेक्ट क्या करेगा, ये देखिए ये इंटरसेक्ट, ये देखिए यानी कि पुराने और नए में जो एरिया कॉमन है यानी कि इंटरसेक्ट है, आ, या ये कहूं कि एक दूसरे को जो काटेगा वही एरिया जो है इंटरसेक्ट होके हमारे सामने जो है आ जाएगा। अब बेसिकली जो फेदर है वो क्या होता है? फेदर का मतलब वैसे तो होता है पंख, आ, लेकिन Photoshop में मैं ये कहूंगा कि फेदर मतलब आ, जब हम सिलेक्शन ले कॉपी करते हैं या कोई कलर ग्रेडियंट पैटर्न उस सिलेक्शन में फिल करते हैं तो एज जो है हमारे कितने सॉफ्ट होंगे, यानी कि वो हार्ड एज आएंगे आ, या फिर सॉफ्ट आएंगे। फेदर का सही इंपैक्ट तभी आएगा जब फेदर हम देंगे इसमें कम से कम 40 या 50 पिक्सल्स, तभी आपको ये दिखेगा। और ये भी तब होगा जब आप नए सिलेक्शन के साथ में जो है इसको अप्लाई करेंगे। तो फिलहाल जो है मैं देखिए कर रहा हूँ उसको कंट्रोल डी यानी कि डी सिलेक्ट। अब मैं यहाँ पे दे रहा हूँ फिफ्टी, फिफ्टी का, ये फिफ्टी पिक्सल्स का फेदर और उसके बाद यूँ ड्रॉ कर रहा हूँ मैं। तो आप देख रहे हैं कि इस बार जो है एजिस जो है राउंड हो गए। ये राउंड एजिस दिखा रहा है कि आपका जो फेदर है वो इस पे अप्लाइड है। तो अब ये देखिए मैं कर रहा हूँ सिलेक्शन लेने के बाद कंट्रोल सी और कंट्रोल वी, एक बार चेक कर लेते हैं इसको। ये देखिए एजिस जो है इस बार फेदर्ड आए और अगर हमने आ, इसको लिया होता जीरो पिक्सल्स के साथ तो ये बिल्कुल शार्प आते। जितना ज़्यादा फेदर उतना ही ज़्यादा इम्पैक्ट आपको नजर आएगा। सपोज कीजिए मैं यहाँ पे 25 लेता हूँ और नया सिलेक्शन लेता हूँ, इस बार कंट्रोल सी कंट्रोल we करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि इस बार फेदर पहले से कम। इसको डिलीट करते हैं, सिंपल डिलीट भी कर सकते हैं, यानी कि डिलीट की को प्रेस करेंगे और वो लेयर जो कि सिलेक्टेड है वो डिलीट हो जाएगी। आ, अब हम क्या करते हैं कि इस बार इसको करते हैं हंड्रेड पिक्सल्स और यूं कर लेते हैं कंट्रोल सी कंट्रोल we. देखिए कितना फेदर आ गया। और इसको डिलीट करते हैं और सपोज कीजिए मैं इसको करता हूँ अभी 500 पिक्सल्स और यूं करता हूँ तो देखिए इस बार पूरा का पूरा ये जो है राउंड हो गया। ये जो बेसिकली जो फेदर है आ, ये अप्लाई होगा आपकी इमेज की रेजोल्यूशन के अकॉर्डिंग भी, आ, या ये कहूँ कि आपका जो सिलेक्शन एरिया है उसकी रेजोल्यूशन या उसकी पिक्सल्स में जो रेजोल्यूशन है उसकी विड्थ और हाइट है उसके अकॉर्डिंग भी ये जो है मेजर करेगा। और जब आप छोटे एरिया या फिर ये कहूँ कि कम रेजोल्यूशन इमेज पे ज़्यादा फेदर अप्लाई करते हैं तो आपको Photoshop मैसेज दे देता है। तो खैर ये कौन सा मैसेज आता है, कैसे आता है, क्या होता है, वो भी मैं आपको करके बताऊंगा। लेकिन अब ये देखिए अगर मैं इसको मान लीजिए करता हूँ कंट्रोल सी कंट्रोल we तो ये देखिए फेदर इतना ज़्यादा है कि ये बिल्कुल जो है सॉफ्ट हो गया है इस टाइम। इसको डिलीट करेंगे और इस बार जो है मान लीजिए मैं फेदर देता हूँ यहाँ पे थाउजेंड, ये देखिए अब जहाँ पे है वार्निंग में no pixels are more than 50% selected, the selection edges will not be visible. क्योंकि फेदर जो है वो थाउजेंड पिक्सल्स का हो गया और जो हमारे सिलेक्शन है उसमें जो पिक्सल्स हैं वो 50% से ज्यादा सिलेक्टेड ही नहीं है, और जो सिलेक्शन जो एजेस है वो विजिबल नहीं होंगे, इसलिए सिलेक्शन नहीं हो सकता। अब मैं थोड़ा सा बड़ा सिलेक्शन लूंगा तो डेफिनेटली देखिए वो ले लेगा।
तो खैर इस प्रकार से काम करता है फेदर। इसके बारे में ज़्यादा जो है इतना सोचने की समझने की ज़रूरत नहीं है, जब आप करेंगे तो खुद ही जान जाएंगे। फिलहाल जो है इसको मैं करता हूँ ज़ीरो पिक्सल्स, अदरवाइज क्या होगा कि नया सिलेक्शन जब अगली बार होगा तो वो थाउजेंड पिक्सल्स का ही आ जाएगा, जो कि मुझे खैर नहीं चाहिए। अब ये तो हो गया, आ, इसमें फेदर कैसे अप्लाई करते हैं। पर एक चीज़ आपने शायद नोटिस नहीं की, अब मैंने तो लेयर्स की जो आईज है वो क्लोज करके बंद भी कर दी, लेकिन आपको इम्पैक्ट लगा कि नहीं लगा, कुछ सीखा कि नहीं सीखा? आ, मैंने क्या किया था, मैंने बेसिकली किया ये था कि मान लीजिए ये लिया था मैंने सिलेक्शन, कंट्रोल सी और कंट्रोल we किया था और इस लेयर की ये आंख बंद कर दी थी। अब आंख अगर यहाँ पे ऑन है आई, इस आइकन का मतलब क्या है कि लेयर ऑफ और ऑन। ये आपने नोटिस किया कि नहीं? अरे नोटिस किया कीजिए तभी तो आप सीखेंगे ना। सिलेक्शन लेते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी जो लेयर है वो सिलेक्ट होनी चाहिए, यानी कि अगर आपके लेयर पैनल में कई सारी लेयर्स हैं और आप किसी और लेयर पे हैं तो वो सिलेक्शन नहीं होगा। वो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ कि कैसे होगा। यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, सपोज कीजिए ये जो है ये लेके मैं एक नई लेयर क्रिएट कर देता हूँ। अब जो है मान लीजिए ये लेयर तो है, अब मान लीजिए मैं सपोज कीजिए इसका सिलेक्शन लेना चाहता हूँ और मैं यूं सिलेक्शन लेता हूँ, इतना लेता हूँ और मैं करता हूँ कंट्रोल सी, तो ये आ गया message could not complete the copy command because the selected area is empty. अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये जो चीज है ये मौजूद है बैकग्राउंड लेयर पे, और अगर मैं बात करूं इसकी आ, तो इसमें जो है सिर्फ ये एरिया जो है ये जो है पिक्सल्स से भरा हुआ है, यानी कि इसी में ही पिक्सल्स मौजूद है, बाकी जो कैनवस है वो सारा का सारा खाली है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जिस लेयर से आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं वो उस टाइम इनेबल्ड हो। अब मैं इसको मान लीजिए इनेबल करता हूँ, यानी कि इसको सिलेक्ट करता हूँ इस लेयर को, तो अब मैं करता हूँ कंट्रोल सी और कंट्रोल we, तो आप देख रहे हैं कि कोई भी एरर नहीं आया क्योंकि वो जो है इस टाइम हमने इस लेयर से कॉपी की थी। अब एक काम करते हैं ये कि मैं लेता हूँ उसका सिलेक्शन और इसको भी करता हूँ पेस्ट। अब देखिए तीन अलग अलग लेयर्स हैं और मैं अगर चाहूँ कि मेरे को इनको डिलीट करना है, इन तीनों लेयर्स को इकट्ठा डिलीट करना है, तो कैसे करूंगा? अब देखिए मैं लेयर पैनल्स पे सपोज कीजिए शिफ्ट की को रखता हूँ प्रेस और लेयर थ्री पे करता हूँ क्लिक। तो ऐसा करने से क्या हुआ कि तीनों लेयर होगी सिलेक्ट। अगर मुझे इंडिविजुअली लेयर्स को सिलेक्ट करना है तो वो कैसे करूंगा मैं? उसके लिए मैं करूंगा क्या कि एक लेयर को करूंगा सिलेक्ट, उसके बाद कंट्रोल की को करूंगा प्रेस, कीबोर्ड की कंट्रोल की को प्रेस रखे हुए माउस का लेफ्ट क्लिक, ये देखिए इस टाइम लेयर वन और थ्री जो है वो सिलेक्ट है। और अगर कंट्रोल की को प्रेस रखे हुए माउस का लेफ्ट बटन फिर मैं लेयर थ्री पे करूंगा प्रेस तो ये हो जाएगी अनसिलेक्ट। जी हाँ, आ, और अगर इसको करूंगा मैं लेयर टू पे इस बार तो ये लेयर वन और टू जो है वो होगी सिलेक्ट। अगर मैं अब इस टाइम इन दोनों को पटकता हूँ यहाँ पे नीचे तो ये दोनों डिलीट हो जाएंगी। डिलीट की को प्रेस करता हूँ तो भी डिलीट हो जाएंगी, या फिर राइट क्लिक करके डिलीट लेयर्स करता हूँ तो भी वो डिलीट हो जाएंगी। ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, कोई भी घबराने की बात नहीं है। तो खैर अब हम आते हैं यहाँ पे, ये है स्टाइल, ये normal, fixed ratio, fixed size, ये क्या है। अब देखिए बाय डिफॉल्ट जो भी हमने सब कुछ किया, यानी कि new selection, add to selection, subtract from selection और इंटरसेक्ट, ये सब कुछ किया नॉर्मल पे। अब ये ड्रॉप डाउन मेन्यू में सेकंड ऑप्शन है फिक्स्ड रेशियो। अभी फिक्स्ड रेशियो है क्या? अब जैसे हमने इस पे किया क्लिक, यानी कि इसको किया सिलेक्ट, तो विड्थ और हाइट आ गए वन बाय वन। और अब देखिए अब जैसे ही हम ये ट्रैक करना स्टार्ट करते हैं तो आप ये देख रहे हैं कि इक्वल यानी कि विड्थ और हाइट इक्वल में ही ये ड्रॉ हो रहा है। अब यहाँ पे सपोज कीजिए मैं करता हूँ फोर रेशियो टू और ट्रैक करता हूँ दोबारा से नया सिलेक्शन, तो ये देखिए ये जो ट्रैक हो रहा है अब ये फोर रेशियो टू के हिसाब से हो रहा है, यानी कि अगर चाहें तो यहाँ से फिक्स्ड रेशियो का ऑप्शन भी ले सकते हैं और इसके हिसाब से जो है ये परफॉर्म करेगा हमारा Rectangular marquee Tool. अब फिक्स्ड रेशियो के नीचे है फिक्स्ड साइज। अब ये फिक्स्ड साइज आखिर है क्या? अब देखिए फिक्स्ड साइज करते ही आ गया विड्थ और हाइट का ऑप्शन हमारे पास। यहाँ पे आप डिजायरेबल विड्थ दे सकते हैं, डिजायरेबल हाइट भी दे सकते हैं। तो सपोज कीजिए यहाँ पे 300 बाय 800 पिक्सल्स की जो है हाइट और विड्थ है, यानी कि विड्थ है 300 पिक्सल्स और हाइट है 100 पिक्सल्स। तो अगर आप ये करते हैं मान लीजिए ड्रॉ, तो ये देखिए 300 बाय 100 पिक्सल का ये जो है ड्रॉ हो गया। अब सपोज कीजिए आप इसको करते हैं 600 बाय 400। तो देखिए सिर्फ क्लिक करते ही Rectangular marquee ने सिलेक्शन ड्रॉ कर दिया। और बाय the way ये जो है ये ओरिएंटेशन है। अब देखिए ये इस टाइम हुआ ये कि इसकी जो वैल्यूज हैं आपस में चेंज होगी, स्विच हो गई। इसको फिलहाल मैं नॉर्मल पे कर देता हूँ।
इसके बाद जो है आगे है यहाँ पे Elliptical Marquee Tool. अब ये Elliptical Marquee Tool जो है आखिर वो करता क्या है? देखिए Elliptical Marquee Tool में जो सारे के सारे ऑप्शंस हैं जो प्रॉपर्टीज बार में आपको दिख रहे हैं, new selection, add to selection, subtract from selection और intersect With Selection, ये सारे के सारे वैसे ही परफॉर्म करते हैं जैसे Rectangular Marquee Tool में किया इन्होंने। तो देखिए ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए ये जो है एलिप्स फॉर्म में ड्रॉ होना स्टार्ट हो गया। अब अगर आप चाहते हैं कि ये बिल्कुल गोल यानी कि वृत्ताकार यानी कि सर्कुलर फॉर्म में आए तो आपको करना क्या है कि शिफ्ट की को करना है प्रेस। देखिए अब इसकी विड्थ और हाइट जो है इक्वली ड्रॉ हो रही है। और अगर आप ऑल्ट की को भी साथ में प्रेस कर देते हैं यानी कि शिफ्ट और ऑल्ट की को प्रेस कर देते हैं तो वही हो रहा है जैसे कि Rectangular Marquee Tool में हुआ था। तो ऐसा करने से क्या हुआ कि जहां पे आपके माउस का जो पॉइंटर है उसको एक्सिस मानते हुए इसने ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया, ये देखिए। और इसके साथ जो है ये और ऑप्शंस भी हैं जैसे ऐड टू सिलेक्शन, ये जो है बिल्कुल जो है सेम जो है वैसे ही परफॉर्म करेगा जैसे कि उसमें किया, किसमें, रेक्टेंगुलर मार्की में। और ये जो है सब्ट्रैक्ट करेगा और ये वाला ऑप्शन करेगा Intersect With Selection यानी कि काटना। जी हाँ, ये इंटरसेक्ट कर रहा है और जो कॉमन है दोनों में वही सिर्फ एरिया आपको सिलेक्शन के रूप में ये सामने आएगा, यानी कि वही बचेगा, बाकी जो है सारा डिलीट हो जाएगा। और इसके साथ यहाँ पे फेदर है, ये तो आपको पता ही है क्या है। इसके साथ ये देखिए नया ऑप्शन है एंटी एलियास। तो जैसे ही आप इसके चेकबॉक्स पे ले जाते हैं अपना कर्सर तो यहाँ पे दिखाता है स्मूथ एज ट्रांजिशन। अब बेसिकली एंटी एलियास करता क्या है कि जो भी हम सिलेक्शन लेते हैं, जो कि ये लगा लीजिए आपकी राउंड फॉर्म में है, थोड़ा सा गोलाई के फॉर्म में है, तो ये जो एजिस की जो ट्रांजिशन है इसको ये स्मूथ बनाता है। तो मैं तो ये कहूंगा कि इस ऑप्शन को चेक रखे हुए, सिलेक्ट रखे हुए ही आप सारे कामों को परफॉर्म कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि इसके बिना रिजल्ट कैसा आएगा, क्या आएगा, ये तो खैर मैं कहूंगा कि आप खुद ही करके देख लीजिएगा एक्सपेरिमेंट। और यहाँ पे जो है स्टाइल में नॉर्मल, फिक्स्ड रेशियो और फिक्स्ड साइज, ये ऑप्शंस मौजूद हैं। अब ये फिक्स्ड रेशियो और फिक्स्ड साइज इसमें यानी कि Elliptical Marquee Tool में कैसे वर्क करेगा, कैसे परफॉर्म करेगा, ये आप खुद से ही करके देख लीजिएगा। ये है आपकी असाइनमेंट। और यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सिलेक्ट एंड मास्क। ये सिलेक्ट एंड मास्क जो है मैंने आपको पहले भी बताया कि रिफाइन एज जो टूल था, रिफाइन एज टूल को इन्होंने बेसिकली सिलेक्ट एंड मास्क में जो है कन्वर्ट कर दिया। ये रिफाइन एज यहाँ पे जो है इन्होंने ऐसे ब्रश दे दिया है और ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल भी जो है इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। तो जब हम ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल पे आएंगे तब ये जो है सिलेक्ट एंड मास्क जो है ये बहुत बड़ा रोल अदा करेगा। तो खैर इस ऑप्शन का यूज हम करेंगे तब, और अब फिलहाल आते हैं हम नेक्स्ट ऑप्शन पे। ये है यहाँ पे सिंगल रो मार्की टूल। देखिए अब सिंगल रो मार्की टूल करता क्या है। सिंगल रो मार्की टूल जो है ये एक रो यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन जो है ड्रॉ करेगा, हॉरिजॉन्टल मार्की को ड्रॉ करेगा जो कि एक पिक्सल हाइट की होगी। ये देखिए, और इसके साथ यहाँ पे जो है ऑप्शंस भी मौजूद हैं ये वाले, लेकिन अब एक पिक्सल हाइट में आप क्या तो खैर सिलेक्शन लेंगे और क्या छोड़ेंगे। तो खैर मैं इसको कर रहा हूँ डी सिलेक्ट, कंट्रोल डी से, और single column marquee tool. Single column marquee tool basically draw करता है कॉलम के हिसाब से मार्की, यानी कि इस टाइम जो मार्की ड्रॉ होगी वो होगी एक पिक्सल विड्थ की वर्टिकल। ये देखिए एक पिक्सल विड्थ की वर्टिकल मार्की जो है ड्रॉ होगी है। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बताऊं कि Rectangular marquee Tool और Elliptical Marquee Tool, इन दोनों में अभी तक जो आपने सिलेक्शन लिया उस सिलेक्शन में कुछ भी ऐड किया, सब्ट्रैक्ट किया और इंटरसेक्ट विद सिलेक्शन किया, ये आपने किया इन ऑप्शंस के थ्रू। लेकिन अब Photoshop में अगर हम प्रोफेशनली काम करें, कोई भी करेगा तो बार बार तो खैर यहाँ पे तो इन ऑप्शंस को सिलेक्ट करेगा नहीं। अब क्या Photoshop ने हमको कोई शॉर्टकट दिया है? जी हाँ, बिल्कुल दिया है। एक शॉर्टकट दिया है जो कि इन सभी ऑप्शंस के बीच करेगा स्विच। टोगल है, स्विच है, कुछ भी आप कह लीजिए। और ये है कीबोर्ड की शिफ्ट की, ऑल्ट की और शिफ्ट प्लस ऑल्ट की। अब ये शिफ्ट की क्या है, जैसे ही आप देखिए शिफ्ट की को करते हैं प्रेस, तो ये देखिए प्लस वाला आइकन यहाँ पे एक्टिव हो गया और यहाँ पे जो है ये ऐड टू सिलेक्शन वाला ऑप्शन एक्टिव हो गया। और जैसे शिफ्ट की को करेंगे रिलीज, तो ये जो है दोबारा अपनी जगह पे यानी कि नॉर्मल में यानी कि न्यू सिलेक्शन पे चला जाएगा। अब देखिए मैं शिफ्ट की को प्रेस रखे हुए ये कर रहा हूं यूं, तो ये जो है पुराने सिलेक्शन में हो गया ऐड। अब मैं सपोज कीजिए करता हूं ऑल्ट की को प्रेस, ये मैंने किया ऑल्ट की को प्रेस, और ऑल्ट की को प्रेस करते ही क्या हुआ, ये स्विच हो गया जी हाँ, Subtract From Selection मोड में। अब मैं यहाँ पे करता हूँ यूं ड्रॉ, और इसने क्या किया, जो हमने नया सिलेक्शन ड्रॉ किया था वो हो गया सब्ट्रैक्ट पुराने में से। और अब जो है अगला ऑप्शन जो कि था ये, अब इसका शॉर्टकट क्या है, ये अगर मान लीजिए मैं शिफ्ट और ऑल्ट की को दबाता हूं, इकट्ठा प्रेस करता हूं, तो ये देखिए ये वाला मोड हो गया एक्टिव। तो मैं अगर मान लीजिए करता हूं कुछ यूं, तो ये क्या करेगा, ये करेगा इंटरसेक्ट। और अब क्या रह गया, अब एक चीज ये कि सब कुछ आपने कर लिया, आपने सिलेक्शन ले लिया, उसको कॉपी करके पेस्ट कर दिया, नई लेयर भी बन के आ गई। बट यहाँ पे एक चीज ये कि सपोज कीजिए आपने खुद से ही नई लेयर क्रिएट करनी है और उस पे जो है कुछ कलर फिल करना है, तो आप वो कैसे करेंगे, तो वो आप कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सपोज कीजिए आपने लिया ये सिलेक्शन, कुछ भी ले सकते हैं आप अपने, अपनी पसंद का, और मान लीजिए आपने इस पे करना है कलर फिल, तो ये जो है ये है यहाँ पे फोरग्राउंड कलर और नीचे है बैकग्राउंड कलर। ये मैंने यहाँ पे किया क्लिक, कलर मैं करूंगा कोई सा भी सिलेक्ट, इस टाइम कुछ आ, ये वाला कलर ले लेते हैं। और सपोज कीजिए मैं अब करता हूँ ऑल्ट और बैक स्पेस की को प्रेस, या मैं ऑल्ट और डिलीट की को भी प्रेस कर सकता हूँ। तो ये देखिए जो मेरा सिलेक्शन था उसमें जो है कलर फिल होके आ गया। बट इस टाइम क्या हुआ कि ये जो कलर है ये बेसिकली मौजूद है इस लेयर पे, यानी कि बैकग्राउंड लेयर पे जो कि लॉक है। तो इसलिए मैंने कहा था कि नई लेयर जो है क्यों है लेना जरूरी और अलग अलग लेयर्स पे काम करने का क्या बेनिफिट है। तो यहाँ पे फिलहाल देखिए मैं कर रहा हूँ अंडू, सिलेक्शन को रहने देते हैं। और अब मैं क्या करूंगा कि ये प्लस आइकन पे अगर मैं करता हूँ मान लीजिए क्लिक, तो न्यू लेयर ऐड हो जाएगी। नहीं तो न्यू लेयर जो है मैं यहाँ से भी ले सकता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके शिफ्ट कंट्रोल एन जो है इसका शॉर्टकट है। वैसे जो नई लेयर है आप अगर मेन्यू बार से लेना चाहें तो यहाँ से भी ले सकते हैं, लेयर न्यू लेयर। तो खैर ये आपके ऊपर आप कहाँ से लेना चाहते हैं। तो जैसे ही आप लेयर लेते हैं तो एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है, ये लेयर वन बेसिकली दिखा रहा है क्योंकि फर्स्ट लेयर है, और आप कुछ भी डिजायरेबल नाम जो है वो दे सकते हैं। तो फिलहाल मैं नाम कुछ नहीं दे रहा, इसको करता हूँ ओके, और अब इस पे जो है कलर फिल करता हूँ। ये देखिए मैंने किया कलर फिल ऑल्ट और बैक स्पेस से। और अब जो है मैं इस सिलेक्शन को कर रहा हूँ डी सिलेक्ट, कंट्रोल डी से मैंने किया डी सिलेक्ट। अब अगर मान लीजिए मूव टूल मेरा अगर सिलेक्ट है तो मैं इसको अगर कहीं पर भी ड्रैग करूंगा तो ये देखिए आपकी ये इजीली जो है ड्रैग हो रहा है कहीं पर भी, और आसानी से ड्रैग होते हुए ड्रैग करते हुए आप इसको जो है कुछ भी कर सकते हैं। इसको कहीं पर भी आप चाहें तो वो रख सकते हैं, इजीली प्लेस कर सकते हैं। बीच में रख सकते हैं, ऊपर रख सकते हैं, नीचे रख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से जो है इसके जो ये मोड है, कलर मोड्स जो है वो भी चेंज कर सकते हैं। शिफ्ट प्लस प्लस करके अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि कलर मोड जो है चेंज हो रहे हैं ऑटोमेटिकली। अगर आप इसका कलर कुछ और यहाँ पे मान लीजिए फिल करते हैं तो इसका इम्पैक्ट जो है, यानी कि इन कलर मोड्स का जो इम्पैक्ट है ये कुछ और तरीके से आएगा। ये देखिए। तो खैर इसके बारे में आने वाले टाइम में हम और भी ज़्यादा बात करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो खैर ये तो एक छोटी सी चीज़ थी और आगे काफ़ी कुछ क्रिएट करना हमको। फिलहाल तो मैं इस लेयर को देखिए डिलीट करता हूँ। और आपकी सहूलियत के लिए Photoshop के इस Tutorial को कंटेंट वाइज कैटेगराइज कर दिया गया है, वो भी टाइम के साथ, ताकि आप सीधे ही अपने डिजायरेबल कंटेंट को कर सकें एक्सेस। और एक चीज ये कि अगर आप इस ब्लैंक एरिया में करते हैं मान लीजिए क्लिक, तो ये आता है। तो ये बेसिकली क्या है कि डिफॉल्ट में ये कलर, यहाँ पे आप चाहें तो black, dark grey, medium grey, custom, कोई सा भी कलर पिक कर सकते हैं। और सिलेक्ट कस्टम कलर, यानी कि अपने हिसाब से कुछ भी अगर आपको करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। ये जो सब चीज़ें हैं ये जो है Photoshop ने दी है। और एक चीज़ जाने से पहले मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि प्रेफरेंसेस में अगर आप जाते हैं सपोज कीजिए जनरल पे, और, और इसके बाद जाते हैं यहाँ पे Interface पे, तो ये देखिए ये कलर थीम्स है। आप चाहें तो अपने हिसाब से जो है इसके Interface का जो कलर है वो चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे और भी चीज़ें हैं, standard screen mode, dark grey, तो ये बेसिकली वही कि ये वाली जो स्क्रीन है आपको किस कलर की चाहिए। फुल स्क्रीन विद मेन्यूज में ये जो चीज़ें हैं ये सब कुछ है, यानी कि फुल स्क्रीन विद मेन्यूज में ये आपको डिफॉल्ट चाहिए, लाइट ग्रे चाहिए, क्या चाहिए, किस हिसाब से चाहिए, ये सब कुछ जो है चीज़ें आपके सामने है। बॉर्डर जो है, ड्रॉप शेडो, हाईलाइट कलर में ये डिफॉल्ट ब्लू, ये सब कुछ है। अब डिफॉल्ट करते ही ये देखिए ये ग्रेइश है और ब्लू करते ही ये देखिए ये हो गया ब्लू। तो खैर ये आप अपने अकॉर्डिंगली इसको सेट कर सकते हैं। तो आपको ये कौन सी चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, मतलब आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं देखिए इसको करता हूँ कैंसिल। तो उम्मीद है आपको आज काफी कुछ सीखने को मिला होगा। और आज जो है आपने rectangular marquee tool, elliptical marquee tool जो है इसके बारे में जाना और सिलेक्शन लिया और नई लेयर पे सिलेक्शन लेके उसमें कलर कैसे फिल करते हैं ये भी जाना। और अगले Tutorial में बात होगी लेसो टूल की, पॉलीगोनल लेसो टूल की, मैग्नेटिक लेसो टूल की, और उसके बाद जो है आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे object selection tool, quick selection tool, magic wand tool, ये सब कुछ और भी बहुत कुछ आना बाकी है। और उम्मीद है आज का ये Tutorial आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो इसको शेयर करना ना भूलिएगा। अगर चैनल westock को नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब तो फिर कब करेंगे, जल्दी से करिए ना। लेकिन हम और आप मिलेंगे फिर एक बार only on you know my dear friends westock. JAI GURU JI. Watch, practice, learn, westock.